हाँ जी, तो अब हम इनकम मेथड के क्वेश्चन नंबर टू पर आ चुके हैं। और जैसा कि मैंने सबसे पहले आपको ये कहा है कि आप कुछ भी कैलकुलेट करें, आपको इनकम मेथड अगर आप फॉलो कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको एनडीपी एट एफसी कैलकुलेट करना पड़ेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल आप क्या कैलकुलेट करेंगे, सबसे पहले बच्चे आप कैलकुलेट करेंगे एनडीपी एट एफसी। अब आप कहेंगे सर ये क्या होता है, तो ये होता है net domestic product at factor cost. Clear है? ये कैसे रीड करते हैं, ऑलरेडी मैं क्लास दे चुका हूं। अब सवाल यह है कि हम एनडीपी एट एफसी कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो इसका मैंने एक सीधा सीधा फॉर्मेट दे दिया है। मैंने पॉइंट नंबर वन में आपको बताया था कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय, अगर आपको डायरेक्ट दिया हुआ है तो अच्छी बात है, अगर आपको नहीं दिया हुआ है तो wages and salary in cash, wages and salary in kind, employer contribution to social security scheme, इनको लेकर के आप बनाएंगे। अगर ये सारे नहीं दिए हुए, इनमें से कोई एक या दो ही दिया हुआ है तो उसी से बन जाएगा कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय। ये नहीं है कि सारे के सारे ही होने ही चाहिए। तो चलिए देखता हूं मैं सबसे पहले फर्स्ट पॉइंट अपना ढूंढूंगा, ऐसे नहीं कुछ भी मिल गया और उठा के ऐड करने लग गए, ऐसे गड़बड़ हो जाती है। First point compensation of employee मिल जाए तो ठीक है, नहीं तो उसको हम क्रिएट करेंगे, बनाएंगे। कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय बहुत अच्छी बात है, पहले ही सबसे पहले हमें मिल गया ढाई सौ, लिख देता हूं कौन सा पॉइंट है, ये फर्स्ट है, और ये क्या है हमारे पास में टू फिफ्टी है। क्लियर है? Point number one complete. Point number two operating surplus, जिसमें कि इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी से आ रहा था हमारा, रेंट ये बोल लो या royalty, rent plus royalty and interest, income from property, और एक हमारा income from entrepreneurship. Operating surplus में दो चीजें थी कि दो चीजें थी, income from property and income from entrepreneurship. Entrepreneur करने के बदले में कौन सी इनकम मिलती है आपको, प्रॉफिट मिलता है। डायरेक्ट दे दे तो अच्छी बात है। चलिए पहले हम इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी ले लेते हैं वन बाय वन करके। तो रेंट, रॉयल्टी एंड इंटरेस्ट देख लेते हैं क्या यहां पर है। यहां पर है रेंट है हमारे पास में, इंटरेस्ट है हमारे पास में, ठीक है जी। तो आइए मेरे पास में इलेवंथ एंड ट्वेल्थ है, तो ये मेरे पास में इलेवन है और मेरे पास में यहाँ पर ट्वेल्थ है। क्लियर है जी? तो सॉल्व करेंगे यहाँ पर सो, और यहाँ पर अगर हम देखेंगे इंटरेस्ट, तो मेरे पास में क्या है इंटरेस्ट, इंटरेस्ट मेरे पास में दो सौ है। तो सॉल्व करेंगे एनडीपी एट एफसी कितना है तीन सौ, दो सौ पचास, तो कितना है मेरे पास में पाँच सौ पचास। क्लियर है जी? अभी रुक जाइए, अभी इसको ऐड करेंगे बाद में। हाँ जी, आगे क्या है मेरे पास में, इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी आ गया। अब क्या लेना है, इनकम फ्रॉम एंटरप्रेन्योर, जो कि प्रॉफिट होता है। अब प्रॉफिट डायरेक्ट दे दे तो अच्छी बात है, अगर डायरेक्ट नहीं देता है तो हमें कैसे बनाना है, हमें बनाना है corporate tax, undistributed profit and dividend, इन तीनों को मिलाकर के प्रॉफिट हमें बनाना है। तो आइए, प्रॉफिट अच्छी बात है, डायरेक्ट हमें दिया हुआ है यहाँ पे थर्टीन नंबर पे, तो थर्टीन नंबर पे प्रॉफिट डायरेक्ट है हमारे पास में, जो कि क्या है देखेंगे अगर हम तो यहाँ पर तो ये मेरे पास में रेंट था 100, 200 और ये यहाँ पे 50, तो प्लस क्या हो गया मेरे पास में 50। क्लियर है जी। और पॉइंट नंबर हमारा यहाँ पर सेकंड कंप्लीट हो जाता है। पॉइंट नंबर थर्ड क्या था हमारा, मिक्स इनकम या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड की इनकम। तो मिक्स इनकम क्या यहाँ पर गिवन है, मिक्स इनकम, हाँ mix income of self employed ये गिवन है। क्या है ये हमारा 50 है। क्लियर है जी, बात समझे। तो ये कौन से नंबर पे, थर्ड नंबर पे है, तो ये मेरा थर्ड नंबर। क्लियर है। और ये क्या है मेरे पास में 50। आइए निकाल लेते हैं हम अपना फिर क्या, एनडीपी एट एफसी। अब एनडीपी एट एफसी अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो क्या आता है हमारा, हमारे पास में 300 और ये 400 और ये 600 और ये 650, 650 करोड़ रुपए। क्लियर है। 200, 300, 600, सॉरी 200, 300, 500, 600, 650, ठीक है। एनडीपी एट एफसी आ गया। और हमसे खैर पूछ क्या रहा है, हमसे यहाँ पर पूछ रहा है national income बताइए। तो बच्चे national income के लिए क्या फाइंड करना है हमें, हमें जो चीज़ फाइंड करनी है उसको हम लेफ्ट पे लिखते हैं और जो अब हमारे हाथ में उसको राइट पर। तो मेरे पास में एनडीपी एट एफसी, तो बस इसमें आपको चेंज करना पड़ेगा। आप किसके अकॉर्डिंग चलते हैं, लेफ्ट के अकॉर्डिंग चलते हैं। क्लियर है। चेंजेस किस में होते हैं, राइट में होते हैं। फर्स्ट लेटर को चेंज करने की रिक्वायरमेंट है नहीं है क्योंकि सेम है। सेकंड लेटर को चेंज करने की रिक्वायरमेंट है, हाँ है। तो कभी भी सेकंड लेटर को चेंज करना होता है तो हम किसका यूज करते हैं, हम एनएफआईए का यूज करते हैं। तो लेफ्ट के अकॉर्डिंग चलेगा। तो इसमें एनएफआईए होता है, हाँ बिल्कुल होता है, तो प्लस क्या कर देंगे हम, एनएफआईए। क्लियर है जी। तो यहाँ पर मेरे पास में net, uh, domestic product at factor cost कितना है मेरे पास, 650 करोड़ है। और प्लस एनएफआईए की बात करूंगा, net factor income from abroad कितना है, फ्रॉम एब्रोड प्लस 20 है, तो ये प्लस 20, तो कितना है 670 करोड़। सीधा मेरा आंसर है। बताइए 670 करोड़, बिल्कुल सही भाई, क्या बात है, आप तो राष्ट्रीय आय निकालना सीख गए, देख लीजिए अब समझ में आया या नहीं आया, कितनी आसानी से। कुछ भी ऐसा नहीं है कि आपको इसके रिवीजन प्रैक्टिस ऐसा कुछ भी नीड करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। एक बार में ऐसा सीख लिया कि आपको जीवन भर कभी नहीं भूलेंगे। ठीक है जी। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं हम। आपके सामने और आपके स्क्रीन पर एक प्यारा सा सवाल और है। अगर मैं इसको थोड़ा बड़ा कर सकता हूं तो कर देता हूं ताकि आपको हम्म चलिए करिए जरा इस क्वेश्चन को। हाँ जी, देखें जरा क्वेश्चन क्या है हमारे पास में, from the following data calculate national income by income method. तो आइए इनकम मेथड, अगर आप कभी भी इनकम मेथड से national income कैलकुलेट करेंगे तो आपको सबसे पहले क्या निकालना है, एनडीपी एट एफसी निकालना है, ठीक है। तो जी एनडीपी एट एफसी कैसे निकलता है, point number one compensation of employ given है, अच्छी बात है, नहीं गिवन है क्रिएट करना पड़ेगा आपको। तो point number one compensation of employ क्या दिया आपको, डायरेक्ट दिया हुआ है यहाँ पर पॉइंट नंबर किस पे, आपको फोर्थ पे। तो कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज क्लियर है। ये क्या है मेरे पास में, मेरे पास में ये आया उन्नीस सौ, ठीक है जी। और उसके बाद देखेंगे अगर हमारे पास में from the following data calculate the national income by income method. First point, point number two, point number two क्या है हमारा, ऑपरेटिंग सरप्लस। और ऑपरेटिंग सरप्लस में दो चीजें होती हैं, एक income from property, rent, royalty and interest. तो आइए इसको देख लेते हैं। रेंट, रॉयल्टी, इंटरेस्ट, ये रहा मेरे पास में रेंट फिफ्थ एंड सिक्स पे, तो plus fifth and plus six, तो क्या है मेरे पास में दो सौ और डेढ़ सौ, तो प्लस two hundred plus one fifty, clear है जी। अब ऑपरेटिंग सरप्लस में एक और सेगमेंट है हमारा कौन सा, इनकम फ्रॉम एंटरप्रेन्योर। और इनकम फ्रॉम एंटरप्रेन्योर क्या होता है हमारा, प्रॉफिट। डायरेक्ट गिवन है तो अच्छी बात है, नहीं गिवन है तो कैसे बनाएंगे, कॉर्पोरेट टैक्स, अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट, या फिर इसको कह सकते हैं आप रिटेन अर्निंग, और एक आपका डिविडेंड। इससे आप बनाएंगे प्रॉफिट को। क्या प्रॉफिट डायरेक्ट गिवन है आपको? यहां पर अगर आप देखेंगे तो आपके, अरे यहां पर एक चीज देखिएगा बच्चे, क्या अगर आपको ऑपरेटिंग सरप्लस दे ही चुका है तो बाकी चीजों की रिक्वायरमेंट नहीं है, मेरी बात समझे? तो सीधा आपका पॉइंट नंबर कौन सा आ जाएगा, पॉइंट नंबर सेवन, क्लियर है? क्योंकि ऑपरेटिंग सरप्लस हम बना रहे हैं, डायरेक्ट यहां पर गिवन है, क्लियर है जी। तो ये क्या आ जाएगा मेरे पास में ऑपरेटिंग सरप्लस सात सौ बीस। अब इसके बाद हमारे पास में क्या आ जाएगा, एम्प्लॉयर्स कंट्रीब्यूशन टू, इसकी नीड ही नहीं है जब मेरे पास में क्या आ चुका है, कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय आ गया है, क्लियर है जी। और मुझे किस चीज की नीड है, मिक्स इनकम की नीड है। तो मिक्स इनकम है क्या यहाँ पर, आ, net capital information, change in stock, compensation employee, rent, interest, operating surplus, net indirect tax, employers contribution, net exports, net factor income from abroad, government final expenditure, consumption of fix capital, बिल्कुल भी नहीं है। तो थर्ड पॉइंट नहीं है तो उसको आप क्या मानोगे, एज अ जीरो कंसिडर कर लीजिए। तो कितना आया आपका एनडीपी एट एफसी, दो पॉइंटों से एनडीपी एट एफसी। आपका फोर्थ पॉइंट कितना था आपका उन्नीस सौ, तो 1900 और आपके पास में 700, तो 2650 करोड़ आपका एनडीपी एट एफसी आया। अब हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है national income. National income means NNP at FC, जो निकालना है फाइंड, और जो गिवन है वो आपका राइट साइड में एनडीपी एट एफसी। अगर आप कैस, किस तरीके से एनएनपी एट एफसी फाइंड करेंगे, एनडीपी एट एफसी से। फर्स्ट लेटर को चेंज करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, सेकंड लेटर को चेंज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल है। तो यहाँ पर ये एनएफआई से ऑलवेज सेकंड लेटर चेंज होता है। अब सवाल यह है कि एनएफआई ऐड या सब्ट्रैक्ट, तो इससे ही पूछेंगे कि भैया एनएफआई क्या है, इसमें होता है, हाँ होता है, तो इसको भी दो आप फिर एनएफआईए। क्लियर है जी। तो यहाँ से हम निकालेंगे NNP at FC equals to कितना है हमारे पास में, 2650। क्लियर है जी, बात समझे, क्लियर है। अब आप देखें यहाँ पर एनएफआईए क्या है, net factor income from abroad minus बीस है, ठीक है, क्लियर है। तो प्लस और ये क्या जाएगा माइनस का 20, तो सॉल्व करेंगे तो आपके पास में N N P at F C क्या आ जाएगा आपका 2650 माइनस बीस। सर 2620 आएगा, कहाँ 2620 कह रहे हैं आप, ओह सॉरी 2620, 2620, तो क्या जाएगा मेरे पास में 2600 करोड़ मेरे पास में एनएनपी एट एफसी आएगा। तो कितने बच्चे 2600। राजलक्ष्मी पहले आंसर कर चुके थे, अक्षय का गलत आंसर था, शिवानी का आंसर करेक्ट है, Bharat Kumar final answer correct है। क्लियर है जी, समझे। चलिए जी अगला सवाल आपके सामने प्रस्तुत होता है, ये रहा स्क्रीन पर, थोड़ा करें इसको। इनकम मेथड से आपको national income निकालना है, यहाँ पर करिए जरा। हाँ जी देखो जरा क्वेश्चन, इनकम मेथड, फिर से मैं वही बात रिपीट करूंगा कि आपको अगर इनकम मेथड से कैलकुलेट करना है तो पहले क्या निकालना है आपको, एनडीपी एट एफसी, ठीक है जी। अब इसे first point composition of employ, clear है जी। तो क्या आपको डायरेक्ट गिवन है composition of employ, composition of employ, government final consumption expenditure, subsidy, rent, wages and salary, indirect tax, private finance, gross consumption of आपका एम्प्लॉयज डायरेक्ट गिवन नहीं है, तो आप बनाएंगे कैसे, wages and salary in cash, in kind and employer contribution. तो वेजेस एंड सैलरी से आप बनाएंगे यहाँ पर, तो आपके पास में क्या आएगा फोर्थ पॉइंट, जो कि क्या है आपका 600। अब इसके बाद इन काइंड या इन कैश ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। Social security contribution by employer, composition of employ इससे भी बनेगा आपका, क्या हो गया 55, किस पर आपका एट्थ पे।
क्लियर है जी, 55। और कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय होने के बाद आपके पास में, कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय होने के बाद आपके पास में अब क्या और कोई पॉइंट इसका रहता नहीं रहता। सेकंड पॉइंट ऑपरेटिंग सरप्लस, क्या डायरेक्ट गिवन है आपको ऑपरेटिंग सरप्लस? ऑपरेटिंग सरप्लस कहीं पर भी आपको डायरेक्ट नहीं दिया हुआ है। तो आइए इसको कैसे क्रिएट करेंगे। Income from property, rent and royalty and interest. तो रेंट आपके पास में आ गया थ्री, दो सौ। थर्ड नंबर पे क्या है आपका 200। और इंटरेस्ट आपका है क्या कहीं पर? इंटरेस्ट भी आपका आपके पास में, कि आप अपने पॉइंट्स को अपने माइंड में रखिए। यहाँ पर क्या दिया हुआ है वो छोड़ो ना, नहीं तो आप फंस जाओगे इसको पूरा पढ़ोगे तो। अपने पॉइंट्स को दिमाग में रखो और उसी को ढूंढो आप, आपके लिए चीज़ें आसान होंगी। प्लस 20, आपका इंटरेस्ट कितना है यहाँ पर 20 है। क्लियर है। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपके पास में, अ, इनकम फ्रॉम एंटरप्रेन्योर, प्रॉफिट लेना है, प्रॉफिट दिया हुआ है, प्रॉफिट डायरेक्ट दिया हुआ भैया। एक चीज़ तो चलो आपको डायरेक्ट मिली यहाँ पर, क्या आपका 13 पे, 13 नंबर पे आपका है वो क्या है 130 प्लस 130। हाँ जी सर, क्या बोल रहे हैं बोलिए sir. N N P at F C, अब अपना आंसर लिखा है ना आपने, चलो देखो जरा यहाँ पे। हाँ जी, तो अब आपके पास में मिक्स इनकम, तो मिक्स इनकम आपके पास में यहाँ पर है net export, change in stock, consumption of fix capital, interest, royalty और rent, subsidy, government. Mix income आपको यहाँ पर भी गिवन नहीं है, या सेल्फ एम्प्लॉयड नहीं, सब्सिडी है, रेंट है, वेजेस है, इनडायरेक्ट टैक्स है, private gross domestic social security scheme, royalty. अच्छा रॉयल्टी आपका रह गया एक, रॉयल्टी क्या आपका 25 है, कौन से नंबर पे आपका नाइन्थ नंबर पे है, कितना है आपके पास में 25। क्लियर है जी। तो टोटल कितना हो गया आपके पास में, मिक्स इनकम तो है नहीं, तो हम यहाँ निकालेंगे NDP at FC, NDP at FC equals to, अब सॉल्व करेंगे इसको तो मोटा मोटा लेते हैं पहले 600, 2 800, 800 और ये मेरे पास में 900, ठीक है जी, प्लस 55 और 25 80, 80 और 30 110, 110 और 20 130, तो कितना है मेरे पास में 1030 करोड़। क्लियर है जी, मेरी बात समझे या नहीं समझे? तो ये क्या आ गया मेरे पास में एनडीपी एट एफसी आ गया। अब मुझे खैर निकालना क्या था, एनएनपी एट एफसी, और मेरे पास में है एनडीपी एट एफसी। तो हम क्या करेंगे बच्चे, यहाँ पर हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, सिर्फ और सिर्फ सेकंड लेटर को चेंज करने की रिक्वायरमेंट, और क्या चेंज होगा प्लस एनएफआईए क्यों होगा ऑलरेडी डिस्कस हो चुका है। तो 1030 करोड़ और एनएफआईए प्लस, तो NFIA net factor income from abroad, तो यहाँ पर क्या है Net factor income paid to abroad, paid to abroad, abroad को पेड टू आ गया, मैंने याद है आपको एनएफआई जब पढ़ाया था टू की इंपॉर्टेंस बताया था, टू एब्रोड। तो जब टू हो जाए तो जो पॉजिटिव है उसका एक्चुअल मीनिंग नेगेटिव होगा। देखिएगा आपको ये तो प्लस तो करना ही करना है, ठीक है। अब मेरी बात समझिएगा, यहाँ पर क्या है मेरे पास नेट फैक्टर अब्रोड 30 है। अब सवाल यह है कि 30, ये तो प्लस होगा, यहाँ पे 30 का अपना इंडिविजुअल साइन क्या होगा, प्लस या माइनस? अगर हमारे देश में पैसा आ रहा है तो प्लस, अगर हमारे देश से पैसा जा रहा है तो माइनस होता है। मेरी बात समझे या नहीं समझे, क्लियर है? तो यहाँ पर ये आपका प्लस मीन्स क्या होता है, to abroad, plus means negative होता है, मैंने बताया था आपको ये। तो मेरे पास में क्या आ जाएगा, 1000 करोड़ आ जाएगा, 1000 करोड़। क्लियर है जी? हाँ बिल्कुल सही, सचिन अरोड़ा एंड शिवानी चौहान एंड नीरज, बिल्कुल सही, वेरी गुड। क्लियर है जी? आपको उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक चीज़ें आपको समझ में आपको आ रही हैं। कोई डाउट किसी बच्चे को बताइए, अच्छे से आपको इनकम मेथड समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है? अभी तो हम जाएंगे मेथड पे ही बात करेंगे, फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को भी चर्चा में लेकर के आएंगे। बहुत कुछ है national income में, अभी nominal national income, real national income, बहुत कुछ पढ़ना है, लेकिन फिलहाल तो हर बात पढ़ेंगे तो इन बातों की चर्चा होगी बीच बीच में। क्या कि इनकम मेथड, एक्सपेंडिचर मेथड, ये हमें पता ही नहीं होगा तो हम कैसे समझेंगे उन सेंटेंसों को। और अपने आप में क्वेश्चन बन के आता है कि आप इनकम मेथड को एक्सप्लेन करो, तो पूरा आपको एनडीपी एट एफसी बताना पड़ेगा। First point compensation of employ कैसे बनता है, सेकंड पॉइंट आपको ऑपरेटिंग सरप्लस बताना पड़ेगा, income from property, income from entrepreneur, third point आपको बताना पड़ेगा मिक्स इनकम, उसके बाद आपका एनडीपी एट एफसी गिवन आपको है तो NNP at FC equals to NDP at FC हम फॉर्म लिखना पड़ेगा। तो फॉर्मेट आप ऐसे लिख देंगे, पेपर मार्क्स पूरे मिल जाएंगे आपको। क्लियर है जी? बात समझे या कोई डाउट है तो प्लीज पूछेंगे। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जरा, करें जरा इस क्वेश्चन को, या फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे जी नेक्स्ट क्लास।